हेलो दोस्तों आज हम केवल बात करेंगे कि मार्केट का बिहेवियर क्या है बिहेवियर आने वाले टाइम में हो क्या सकता है और हमें exactly क्या करना चाहिए उससे लिटिन में या पर बाते करूँगा तो सबसे पहली बात आज आप देख सकते हो मार्केट में जो निफ्टी हुए नजर आए तो उस सभी चीज से लिटिड बाते करेंगे क्या करना चाहिए उससे लिटिड बाते करेंगे क्या बेच के निकल जाना चाहिए क्या कैश में रहना चाहिए वह सभी चीज से लिटिड हम अच्छे से बात करेंगे तो बिफोर देट वीडियो में आगे चीजों को सीखो, जितना चीजों को सीखो, उतना पैसा बनता हुआ नजर आएगा, वह आज इस वीडियो से भी आपको पूरू हो जाएगा, आप यहाँ पर यह वीडियो जेरे रखे हैं, आप सीखिएगा, ओके यहाँ पर सीखिए और अगर किसी को बारी किया सीखनी है, क्या, कैसे, किस लिए, कैसे आप यहाँ पर चीजों को पता कर सकते हो, तो basics to advanced technical research fundamental कब लेना है, कब बेचना है, और किस तरीके से चीज़ है, यहाँ पर काम करती हुई नजर आती है, वो आपको यहाँ पर पता चलती हुई नजर आएगी, तो 860540501, 8169261037, इन नमबरों को यहाँ पर सेव कर लीजिए, और हमारे यहाँ पर course को जोइन कर सकते और एक बार course को किया, तो याद रखिएगा, हमेशा आगे ही बढ़ते हुए नजर आओगे, पीछे मूर के देखने की जरूत नहीं पड़ेगी, इसके लावा हमारा WhatsApp ग्रूप है, बारे सोड़ पर मन देखे आ, WhatsApp ग्रूप में आड़ों सकते हो, और अगर किसी का portfolio बढ़ा तो जैसे कि आप देख सकते हैं, यहाँ पर मार्केट में कुछ देर तक तो शान था, दस बढ़े तक, उसके बाद एक sharp decline आता हुआ दिखाई दिया, और यहाँ पर आपको मैं कुछ data दिखाऊँगा, तो यहाँ पर आपको पता चलेगी, कि ना तो यह BIC वाली FDIs की तरफ का यहाँ पर खरीदा है, तो यह BIC वाली आई कहां से है, तो यह BIC वाली आई है, HNIs की तरफ से, यह BIC वाली आई है कि यहाँ पर थोड़ा से गिरने लग गया, तो जो retail investors थे, ठेक है, जो आपके और मेरी तरह के investors से, वो डरके भागने लग गये, और run को उन्होंने छोड दिया, और BIC जैसे कैसे, यहाँ तो profit में होंगे, अच्छे कासे, वो profit को cash in करके यहाँ से निकल गये, अच्छी strategy है, ओके बिल्कुल भी बुरी बात नहीं है इसमें, ओके profit हमेशा book करना चाहिए, तो यह सब चीरों की वाज़े से आप देखोगे, तो retail investor का ही पैसा हमारे market मार्केट में है, इसलिए आप देख पारे हो कि Doe Jones कहां पर है और हम कहां पर है, ठीक है न, हमारा market कहां पर है और American market कहां है, वो आपको यहाँ पर साफ साफ पता चल जाएगी, we are on the top, तो वो किसकी वज़े से हुआ है, वो हुआ है retail investor की वज़े से, ठीक है, तो यहाँ पर की तरफ से कोई विकवाली नहीं है, इस चीट को आपको क्या करना है, ध्यान रखना है, और जब FIIs, DIs की तरफ से विकवाली नहीं है, तो इस चीट को याद रखिएगा कि यह जो गिरावट है, यह temporary गिरावट है, main गिरावट होती तो main गिरापमंट में FIIs निकलते, का यह message है, मैं आपको यहाँ पर दिखार ही दे रहा होगा, कि small cap shows the fake breakout, okay, be in a good stock, सबसे पर तो मैंने का अच्छे stock में रहो, so that can buy good stock at good price, हना तो यहाँ पर अच्छे stocks में रहोगे, तो अच्छे यहाँ पर पैसे बनते हुए नजर आएंगे, as well as, यहाँ पर be in a good cash, यहाँ लिखा मैंने कि be in a good cash, तो मतलब क्या है, कि यहाँ पर cash थोड़ा सा hold कर लीजिए, तो हमने अपने group में already बता दिया था, vanish day को, vanish day मतलब last week में ही बता दिया था, कि यहाँ पर गिरावर्ट होने वाली है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर fake breakout होता हुँए नजर आया है, इसके इर यहाँ पर आप देख सकते हैं, हम इस टॉक्स देते रहते हैं, अपने group में, वो किस तरीके से perform करते हैं, वो आपके सामने है, अब इसके इराबा, हम बात करते हैं, यहाँ पर market sale rated, तो यहाँ पर देखिए, निफ्टी 50, लगभग 1.34%, 260 points की गिरावट हुई, निफ्टी small cap की अगर हम बात करें, तो निफ्टी small cap देख सकते हो, लगभग 3.59, लगभग 4.63 points की यहाँ पर गिरावट हुई, और fake breakout जो मैं आपको कह रहा था, वो fake breakout आप देख सकते हैं, यहाँ पर fake breakout हुआ, और इसके बाद चाहिए, इसके इलावा हम निफ्टी mid cap, तो यहाँ पर न 4%, 5%, 10% की गिरावट हुई है, तो इस चीच को याद रखिया है, गिरावट हुई है, बट अगर आप अच्छे stocks में हो, तो वो normal है, गिरावट हुई है, they will bounce back, when they will bounce back, तो इसका मतलब यह है, वो bounce back ही नहीं होंगे, वो new high भी बरनाते हुए नजराएंगे, ठीक है, इस पर गिरावट आती हुई दिखाई दी, और क्या करते हैं कि जो mostly retail investor होते हैं, उनकी study तो होती नहीं है, they saw messages from different social medias, जो उनके gurus है, जो भी है, तो यहाँ पर उदर से वो देखके, यहाँ पर बेचना शुरू कर देता है, तो इस वज़े से यहाँ पर गिरावट हुई, और अच्छी गासी गिरावट की वेज़े, फिर small cap भी पीछे पीछे आ गया, फिर 50 भी यहाँ पर नीचे नीचे आ गया, और सब जगह यहाँ पर profit book होने लग गया, तो अब क्या है, तो यहाँ पर आप देखोगे, ओके कल मैं वीडियो सोच रहा था बताने, बनाने की कि मैं आपको वीडियो बनाओ, और बताओं कि शायद market में आपका correction हो सकता है, ठीक है, बट मैं आपर अपने stocks को research कर रहा था कि हम मुझे कहाँ पर buying करना है, कहाँ selling करना है, तो इस वरे से वीडियो नहीं बना पाए, बट यहाँ पर आप देखोगे reason क्या था, तो reason था यह, यह पर ढ़े-दको धार होगे, 10 year bond deal है, तो यहाँ पर देखे जो इनकी bond yield है, वह Panos देखोगे होगे तो हम पर आप यह पर लएग के और यहाँ पर आप देखोगे, तो हम पर देखोगे से बट कर देखों से ब्रेक अँट दिया, घा यहाँ पर इंट्रेस्टिंग नजिज है 10-11 साल की जो यहां पर हाई था ना वो हाई को इसने क्या किया टच करता हुवा नज़र आए इस वज़े से पैनिक में आ गई सारी की सारी चीज़े बट जिस तरीके से अब यहां पर होता हुवा नज़र आए एक नेगेटिव केंडल नज़र आए ठीक है यहां पर आप देख सकते हैं यहां पर असेंडिंग ब्रॉडणिंग पैटर्न होता है और यहां पर क्या है मुझे गिरावट नज़र आती है और यह गिरावट हो सकता है 4% पे आए और आने वाले थोड़ा सा परिशानी खतम होती हुए नजर आएगी और फिर हम दुबारा उस लेवल पर जाते हुए दिखाई दे सकते हैं तो हम इंडिया मार्केट की बात करेंगे वीडियो थोड़ा सा लंबा होगा ठीक है बट इस चीच को आपको अगर सीखना है देखना है तो यहाँ अब देखेंगे यहाँ पर हम बात करते हैं अमेरिकन मार्केट तो यहाँ पर आप देख़ पा रहे हो बांड इल नीचे आई है तो बांड नीचे आई है इस वज़े से आप देख पा रहे हो कि मार्केट है केबल 27.2 नीचे है प्लस महीं यहाँ पर क्या है support लेता हुआ न और फिर हम यहाँ पर decide करेंगे, दूसरी बात, एक यह pattern है, इसी double bottom pattern कहते है, यह बहुत बहतरीन pattern है, यह चीज मुझे दिखा रही है, कि अगर वैसा ही हुआ जो होता है, तो यहाँ पर US market, जो हमारा American market है, वो उपर जाता हुआ दिखा ही देगा, जो breakdown के बाद नीचा आया थ है, ओके यहाँ पर जो यह bond deal है, वो bond deal यहाँ पर cool off होती हुए नजर आ रही है, यहाँ पर देखिए जो NASDAQ है, पूरा का पूरा recover हो गया है, नीचे गिरा support लिया, support लेकर यहाँ पर bounce back देता हुआ नजर आ रहा है, again वो ही मुझे यहाँ पर चीज़े अच्छी नजर आती NASDAQ में भी, as well as यहाँ पर हम बात करें, bond deal नीचे आ रही है, bond deal का नीचे आना एक positive संकेत है, और मुझे यहाँ पर एक negative candle बन रही है, अगर end of the day तक देखेंगे, ठीक है कि exactly होता क्या है, यह शायद close हो गया है, यहाँ पर नीचे आता हुआ दिखाई दे रहा है, आ सकता है यहाँ पर नीचे के लेवल पर आती हुई दिखाई दे सकती है, चार और उसके नीचे, तो यह market के लिए अच्छा होता हुँआ नजर आएगा, as well as brand, crude की अगर हम बात करें, तो यहाँ पर crude की एक बार बात कर लेते हैं, तो यहाँ पर आपको पता चल जाएगा, यहाँ प शायद लग रहा है कि यहाँ पर 94 या 98 का लेवल टच करके फिर यह भी नीचे आता हूँ दिखाई देंगे इतना नहीं बगाते चीज़ों को इस चीछ को याद रखिएगा तो यहाँ पर American Market देखेंगे कि कि यहाँ पर किस तरीके चल रही है और उसी के according अगर मैं बात करूँ अपने आज किस तरीके से होगा कल मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा तब मैं यहाँ पर और खुल के बात कर पाऊंगा क्लोजिंग वगेड़ा देखने के बाद तो अभी यह मैं बात करूँ तो इसने सपोर्ट तोड़ दिया है ठीक है एक सपोर्ट था यहाँ पर आप देख सकते है एक छोटा सा सपोर्ट था उस सपोर्ट को इसने यहाँ पर तोड़ा ठीक है और साथ में एक सपोर्ट मेजर support और है जो कि यहां पर आपको दिखाई दे रहा है 19,224 का अगर यह तोड़ देता है तोड़ के नीचे आ जाता है तो चीजे बेकार हो सकती है दरवाइस यहां पर से अगर यह ऊपर जाना शुरू करता है तो दुबारा ऊपर हाई बनाने की कोशिश कर सकता है यह हो सकता है या तो टेंपरेली है तो यहां पर फिर मुझे रखता है यह सीध यह 18,800 के आसपास आएगा और फिर बाउंस पर लेगा तो थोड़े वो दिन की प्रॉब्लम हो सकती है यह यह प्रॉब्लम आपकी केवल आज की थी इसके लाव बाकि भी प्रॉब्लम घतम होती है अजार आ तो यहां पर करें स्मालघ के बारे में ठोड़ा सासुन है आपको आइडिया देता हूं बाकि चीजे मुझे लगता है कि नीचे आएगी इस से ज्यादा नीचे नहीं आएगी यहाँ पर इस रेंज में consolidation होगा consolidation हो सकता है कि 3-4-5 महिने का हो और फिर उसके बाद जब चीजे निकलेगी तो याद रखेगा एक हाई बनता हुआ नजर आएगा small cap का target आ रहा है न यहाँ पर 15,630 इस level को crop point पर पोचेगी पोचेगी इस चीज को आज लिख लो और जब यहाँ पर यह पोचेगा ता हम दुबारे इस से related बाते करेंगे ठीक है तो midcap की बात करें midcap भी आप देख सकते है midcap में यहाँ पर fall आया है ठीक है और यह fall इसे कहां तक लेके जा सकता है मुझे लगता है कि 38,420 का एक major level है ठीक है यहाँ पर अगर चीजे रूख जाती है that is okay otherwise क्या हो सकता है otherwise 38,000 तक का मुझे नजर आता है कि 38,000 तक चीजे यहाँ पर आती हुई दिखाई दे सकते हैं अगर 38,000 तक चीजे आती है तो कोई परिशानी वाली बात नहीं है भागा भी उसी तरीके से है थोड़ा गिरा भी है ठीक है और अगर जादा गिरता है तो फिर 35,700 तो थोड़ा हो सकता है परिशानी वाले दिन हो सकते हैं बढ़ आज की अमेरिकन मार्किट की क्लोजिंgest यहाँ पर ज्यादा इंस्पोर्ट philanthrop रखेंगी तक कि मुझे कोई परिशानी नजर नहीं आती और आज की closing और main है कल की closing कल भी हम थोड़ा late ही video बनाएंगे देखेंगे कि exactly क्या चल रहा है और फिर उसके हिसाब से हम यहाँ पर बाते करेंगे और किसी को अगर साथ में काम करना है तो आप इन नंबरों पर contact कर सकते हो आपको पहले ही बता दिया जाएगा कि किस तरीके से यहाँ पर market का behavior change होता हुआ नजर आ रहा है so that you can protect your profit as well as आप cash में भी आ सकते हो और यहाँ पर इन नंबरों पर contact कर सकते हो course कर सकते हो like करिये, comment करिये, subscribe करिये और चीज़ों को सीखने पर ध्यान दीजिए जितना चीज़ों को सीखेंगे उतना पैसा बनता हुआ नजर आएगा sooner or later तुरंत पैसा नहीं बनता याद रखिए का stock market wealth creation के लिए brand and butter के लिए आप के बल जॉब करिए thank you so much, God bless